हेलो दोस्तों, आज हम अगेन एक पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड बात करने वाले हैं जिसका नाम है IIFL Securities Limited. एक सौ बारह रुपये पे ये SHARE चल रहा है। क्या इससे पहले हमने इस पर्टिकुलर SHARE से रिलेटेड वीडियो बनाई थी? तो एक बार हम यहाँ पर जाते हैं, सर्च कर लेते हैं, ठीक है, हमें यहाँ पर आइडिया लग जाएगा तो आपको पता चलेगा कि ये स्टॉक से रिलेटेड हमने वीडियो बनाई थी, एक साल पहले भी बनाई थी, ठीक है। उससे बाद अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, पर्टिकुलर पूरा नाम लिख देते हैं, है ना, फिर यहाँ पर और समझ में आ जाएगा। सिक्योरिटीज़, तो देखिए IIFL Securities, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, एक मिनट दीजिए मुझे, शायद मैंने यहाँ पर वीडियो बनाई थी नाइन्टी रुपीज़ के आसपास, if I am not wrong, ठीक है, कोई इशू नहीं है, छोड़ते हैं, ठीक है। तो मैं IIFL Securities से रिलेटेड यहाँ पर बातें कर रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पर बात करेंगे कि एग्जैक्टली क्या है, क्या इशू हुआ है कि एक सौ अस्सी रुपये का टच हाई करने के बाद SHARE आप देखोगे तो लगातार गिरावट होती हुई नजर आ रही है। क्या इशू है, क्या ये सच में नेगेटिव हो गया है, अब यहाँ पर से कुछ अपॉर्चुनिटी नहीं है, सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा, I am small cap investor channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और सीखे, जितना सीखेंगे उतना पैसा बनेगा। पैसे के पीछे की जगह यहाँ पर STOCK MARKET में सीखने पे पीछे जाओ, पैसे अपने आप आ जाएंगे। सीखना कैसे, वीडियोज इतनी सारी बनाई जाती है, जाके वीडियोज को देखिए, ठीक है, आपको यहाँ पर सीखने का बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। साथ में यहाँ पर आप क्या चार्ज कर सकते हो, अगर बारीकियाँ सीखनी है, क्यों क्या कैसे कि जब आंसर आप ढूंढ लोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि SHARE क्यों भागता है, SHARE क्यों गिरता है, क्या, कौन सा SHARE लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए। फिर आपके दिमाग से डर और सब चीज़ निकल जाएगी। तो बेसिक्स टू एडवांस COURSE है जहाँ पर हम आ, कौन सा SHARE को बाई करना चाहिए, कौन से SHARE को नहीं करना चाहिए, उसका एक आइडिया देते हुए नजर आते हैं, आपको बताते हुए नजर आते हैं कि SHARE भागता क्यों है, SHARE गिरता क्यों है, ये बताते हुए नजर आते हैं। पच्चीस हजार रुपये का COURSE है, थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market online और सब कुछ यहाँ पर दिया जाता है, ठीक है। और एक बार आप COURSE को कर लीजिए, कंडीशन ये है कि एक साल तक एक्सपीरियंस लीजिएगा, जो पढ़ाया जाए उसके बेसिस पे फिर आपको किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए और हमारे COURSE में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अगर किसी को साथ में काम करना है तो भी आप इन नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हैं। तो IIFL Securities की बात करते हैं। देखिए ये SHARE ने एक सौ अस्सी रुपये के आसपास हाई बनाया और उसके बाद से यहाँ पर आप देख रहे हो इस पर्टिकुलर रेंज में खासकर, ठीक है, आ, SHARE में लगातार गिरावट आती हुई नजर आई। यहाँ पर एक गैप डाउन भी होता हुआ नजर आया। तो ऐसा हुआ क्यों, उसका मैं आंसर आपको देता हूँ। तो सबसे पहली बात आपको पता ही है कि IIFL Securities के अलावा एक और पर्टिकुलर स्टॉक्स हमारे STOCK MARKET में लिस्टेड है IIFL का, जिसका नाम है IIFL Finance, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, तो हम अगर यहाँ पर बात करें इस पर्टिकुलर स्टॉक्स की तो आपको समझ में आएगा कि RBI ने कुछ दिन पहले जो एनबीएफसीज कंपनीज है उन्हें यहाँ पर बैन कर दिया है गोल्ड लोन से रिलेटेड, ठीक है। और आपको यहाँ पर पता चलेगा कि IIFL फाइनेंस है जो, ठीक है, वो यहाँ पर गोल्ड लोन से रिलेटेड बहुत बड़ा यहाँ पर काम करता हुआ नजर आता है, ठीक है। मार्केट में जैसे मुथूट फाइनेंस है, मन्नपुरम फाइनेंस है, उसका भी यहाँ पर SHARE लेते हुए नजर आया। इसलिए आप देख रहे हो कि मुथूट और मन्नपुरम भागते हुए नजर आए और ये वाला SHARE सात सौ रुपये से सीधे थ्री सिक्सटी एट रुपीज़ पे आता हुआ दिखाई दिया। बट हम इससे रिलेटेड बात नहीं करेंगे, बट इस चीज़ का इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आया किस पे, IIFL सिक्योरिटीज पे। और इस SHARE को भी यहाँ पर बेफालतू में गिराया गया, एक सौ अस्सी रुपये से एक सौ बारह रुपये पे यहाँ पर ये आता हुआ दिखाई दिया। तो सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि नाइन्टी रुपीज़ से, ठीक है, हम इस पर्टिकुलर SHARE को यहाँ पर बाई किया था, ठीक है, इसमें हम यहाँ पर काम कर रहे थे और अच्छा खासा पैसा बना भी था, ठीक है। मेरे पास ये SHARE नहीं है, बट मेरे मैंने जिन्हें बताया शायद उनके पास ये SHARE हो सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान से यहाँ पर काम करिएगा। इसलिए याद रखिए बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी, और मैं भी यहाँ पर कभी भी इस पर्टिकुलर SHARE में एंट्री भी कर सकता हूँ, एग्जिट भी कर सकता हूँ, तो इसलिए किसी के कहने पर यहाँ पर SHARE को लेना नहीं है। सिंपल समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि SHARE गिरा क्यों, ठीक है, और क्या बेकार हो गया SHARE उससे रिलेटेड। तो देखिए IIFL जो सिक्योरिटीज है, आपको समझ में आएगा कि ये जो कंपनी है IIFL सिक्योरिटीज और IIFL फाइनेंस दिखाया था, फाइनेंस यहाँ पर गोल्ड लोन से रिलेटेड और लोन से रिलेटेड काम करता है, बट सिक्योरिटीज यहाँ पर लोन से रिलेटेड काम नहीं करती। सिक्योरिटीज यहाँ पर काम करती है IIFL securities limited provide retail and institutional equities, financial product distribution and commodities broker broking, okay, currency broking, investment banking, financial planning and wealth management service to retail and institution customer across India. तो यहाँ पर ये जो कंपनी है IIFL सिक्योरिटीज, ये अलग-अलग लोगों के साथ मिलके, सॉरी, ये आ, सब लोगों को, एच एन आईज को और बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स को STOCK MARKET से रिलेटेड काम में मदद करती है, जिसमें यहाँ पर ब्रोकिंग, इन्वेस्टमेंट जो भी कुछ होता है वो, ना कि लोन से रिलेटेड। आप यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर भी जाओगे ना तो आपको समझ में आएगा IIFL सिक्योरिटीज पूरा का पूरा यहाँ पर ये आपको दे रखा है। और जब आप लोन पे क्लिक करोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि IIFL फाइनेंस यहाँ पर लोन से रिलेटेड काम करता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी अलग ही बिजनेस है। इसके अलावा मैं आपको और भी कुछ प्रोवाइड करता हुआ नजर आऊंगा, तो इसको इसके साथ मिलाइए मत, है ना। बट हाँ, ये सब्सिडरीज के मेन कंपनी में प्रॉब्लम हुई, इस वजह से इस SHARE को गिरा दिया गया। बट इसका इम्पैक्ट मुझे नहीं लगता कि इस पर्टिकुलर स्टॉक में आना चाहिए था, और आ भी गया तो अपॉर्चुनिटी शायद बनती हुई नजर आ सकती है। इसलिए लास्ट तक वीडियो को देखिए, मैं आपको समझाता हुआ नजर आऊंगा। और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, हमेशा बार बार कह रहा हूँ। तो सबसे पहले देखिए मार्केट है तीन हजार चार सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, और हमारे चैनल का नाम भी I am small cap investor है, ठीक है ना। इसके अलावा यहाँ पर जाओगे तो आपको पता चलेगा कंपनी अच्छा खासा ब्रोकिंग से रिलेटेड काम करती है, ठीक है, और अच्छा खासा इनका काम है। पी की बात करें आठ के पी पे ट्रेड कर रहा है, इंडस्ट्री का पी अठारह का है, कहीं ना कहीं बहुत सस्ता यहाँ पर नजर आता है। R O C R O E देखिए, अच्छे खासी R O C R O E है, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे डिविडेंड, तो कंपनी डिविडेंड देती है, दो का फेस वैल्यू है। डेट की बात करें, ठीक है, 59% का डेट है, बट आपको उसकी चिंता नहीं करनी। क्यों? क्योंकि सिक्योरिटीज के बेसिस पे जो मार्जिन वगैरह होते हैं ना, उसके बेसिस पे यहाँ पर डेट की डेट में आ जाता है, तो वो यहाँ पर एक तरीके से सिक्योर्ड है पूरा, तो यहाँ पर इसका इशू नहीं है। इसके अलावा इंट्रेंसिक वैल्यू की बात करें, एक सौ इकतीस रुपए की यहाँ पर इंट्रेंसिक वैल्यू है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो SHARE 2019 में आया, SHARE अच्छा खासा भागा, उसके बाद गिरा थोड़ा सा, और यहाँ पर SHARE भाग ही रहा था, बट एक बैड न्यूज ने इस पर्टिकुलर SHARE को गिराते हुए नजर आए। और जीरो की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा आ जाते हैं तो कॉन्स में देख सकते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइबिलिटीज यहाँ पर लगभग इतनी होती हुई दिखाई दे रही है। अब बट कंपनी के नंबर पे आते हैं, तो नंबर्स पे आएंगे तो आपको समझ में आएगा कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। हाईएस्ट एवर कंपनी की यहाँ पर सेल्स, ठीक है, जो रेवेन्यू आता हुआ दिखाई है ब्रोकिंग बिजनेस से, पूरा ब्रोकिंग बिजनेस से याद रखिएगा, ठीक है, जो मैं दिखाऊंगा अभी। और यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी का operating profit highest ever, company का नेट प्रॉफिट हाईएस्ट एवर, और कंपनी का मार्जिन, ईपीएस सब चीज़ यहाँ पर आती हुई दिखाई दी है। अच्छा खासा कंपनी काम करती हुई दिखाई दे रही है। ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पर अच्छा नजर आता है, नेट प्रॉफिट। और याद रखिए STOCK MARKET में किस तरीके से लोग आ रहे हैं, ठीक है, आगे किस तरीके से लोग यहाँ पर काम करेंगे, तो इन्हीं कंपनियों को फायदा होने वाला है। मैं यहाँ पर जब ब्रोकिंग स्टॉक से रिलेटेड वीडियो बनाता था तब भी यही कहता था, थोड़े बहुत टाइम के लिए शायद प्रॉब्लम हो सकती है, बट लॉन्ग टर्म के लिए काम यहाँ पर किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इन नंबरों में आप जाओगे, ठीक है, इनके नंबर्स पे, तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर गोल्ड लोन से रिलेटेड कोई काम ही नहीं है, ठीक है, IIFL Securities का। और यहाँ पर आप देखोगे तो जितना भी यहाँ पर बिजनेस से पैसे आते हुए दिखाई दिए हैं, ठीक है, कंसोलिडेट नंबर है पूरे के पूरे। यहाँ देखिए फीस और कमीशन से जो आया है, ठीक है, इंटरेस्ट इनकम जो यहाँ पर ये देते हैं मार्जिन के बेसिस पे, वहां से जो पैसा है, रिटेल इनकम से जो पैसा है वो, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का अच्छा खासा बिजनेस मोस्टली किससे आ रहा है, उसी चीज से आ रहा है यहाँ पर आपके ब्रोकिंग बिजनेस से, ठीक है ना। और उसी का यहाँ पर परिणाम है, कंपनी अच्छा कर रही है। तो गोल्ड लोन से कोई लेना देना नहीं है, तो सिक्योरिटीज को और गोल्ड लोन को दोनों को I think अलग रखना चाहिए। इसके अलावा बात करें रिजर्व्स की, तो कंपनी के रिजर्व्स अच्छे खासे बढ़े हैं, ठीक है, एज वेल एज यहाँ पर देखिए बोरोइंग है कंपनी के ऊपर, बट मैंने जैसे कहा है बोरोइंग पे टेंशन लेनी नहीं है। वर्किंग प्रोग्रेस में 9 करोड़ और कैश की बात करें तो कंपनी के पास लगभग 4000 करोड़ के आसपास। देखिए कंपनी की मार्केट वैल्यू 3400 करोड़ रुपए, कंपनी के पास कैश कितना है, लगभग 4000 करोड़ रुपए। तो आपको इसी चीज से समझ जाना चाहिए कि कंपनी यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड कर रही है, कंपनी अंडर वैल्यू है या कंपनी यहाँ पर ओवर वैल्यूड है, आपको समझ में आ जाना चाहिए। डिविडेंड की बात करें, कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड दे रही है। बाईबैक की बात करें, यहाँ पर पहले बाईबैक भी हो चुका है, ठीक है, मर्जर वगैरह भी यहाँ पर डीमर्जर वगैरह होता हुआ नजर आया। कैश फ्लो की बात करें, कंपनी के पास यहाँ पर नेगेटिव कैश फ्लो है इस बार का जो यहाँ पर आप देख पा रहे हो, ठीक है, बट कोई इशू वाली बात नहीं है। कैश और प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी घटती हुई नजर आई है दिसंबर क्वार्टर में। एफ आई की बात करें उस वो होल्डिंग एफ आई ने खरीद ली है, डी आई भी यहाँ पर नजर आते हैं। पब्लिक की होल्डिंग कम होती जा रही है और पब्लिक से होल्डिंग का कम होना मैं हमेशा कहता हूँ अच्छी बात होती है। और ये जो गिरावट हुई है इसमें जितने भी धुरंधर थे, ठीक है, वो यहाँ पर गिरते हुए नजर आ चुके होंगे। इसके अलावा और चीज़ों की मैं यहाँ पर बात करूँ तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा 50% में से 27% इन्होंने ले रखे रख रखे हैं, ठीक है। बचे यहाँ पर बाईस तेईस परसेंट, तेईस में से पाँच परसेंट इसे, इसे मान लीजिए, ठीक है। तो सत्रह परसेंट अठारह परसेंट के आसपास की जो होल्डिंग है वो पब्लिक के पास है, ज़्यादा होल्डिंग यहाँ पर है नहीं। तो इस चीज़ को आपको समझना होगा, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंगली अगर आप बिहेव करेंगे तो अच्छा आपके लिए रहेगा। बाकी यहाँ देखिए बड़े-बड़े फंड यहाँ पर अगस्त में अच्छी खासी 2023 में एंट्री करते हुए नजर आए हैं। अब बात करते हैं टेक्निकल से रिलेटेड, टेक्निकल क्या कह रहे हैं, बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है और कोर्स कर सकते हो, इन नंबरों को नोट कर लीजिए, साथ में काम करना है तो यहाँ पर साथ में काम कर सकते हो। IIFL सिक्योरिटीज की अगर मैं बात करूँ तो शेयर में एक अच्छी, पहले तो यहाँ पर नॉर्मल गिरा ही था, ठीक है, गिर इसलिए गया था क्योंकि शेयर ऑलरेडी भागा था, तो जो चीज़ भागती है वो थोड़ी बहुत गिरती भी है, तो उसके बाद बाउंस बैक कर ही रहा था, बट उसके बाद बैड न्यूज़ आ गई और शेयर यहाँ पर लगातार धीरे धीरे गिर रहा है। बट पॉजिटिविटी क्या है, पॉजिटिविटी ये है यहाँ पर गिरने के पीछे कि यहाँ पर कोई भी निकला नहीं है, जो अच्छे लोग हैं, ठीक है, अच्छे लोग इन द सेंस कि यहाँ पर जिनके पास अच्छी अच्छी क्वांटिटी है वो यहाँ पर निकले नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर वो ही निकलते हुए नजर आए हैं जो अब यहाँ पर ट्रेडर थे वो निकलते हुए नजर आए, जो सोच रहे हैं कि यहाँ पर एक बैड न्यूज़ आ गई है कंपनी के ऊपर, तो सिक्योरिटीज का उसका लेना देना मुझे ख्याल से नहीं है, इस चीज़ को भी यहाँ पर याद रखिएगा। और दूसरी बात करें तो यहाँ पर शेयर ऑलरेडी जिस पॉइंट से ब्रेकआउट हुआ था उस पॉइंट के आसपास यहाँ पर आके ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, अभी थोड़ा सा नेगेटिव हो गया है चार्ट, मुझे लगता है कि शायद थोड़ा सा और गिर सकता है, 100 रुपए के आसपास भी ये शेयर मिल सकता है, ठीक है ना। ये बाय ऑन डिप्स का एक कैंडिडेट बन सकता है इन्वेस्टमेंट पर्पज से, बट स्टिल याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, है ना, मैं हमेशा बार बार ये कह रहा हूँ। और इसके अलावा यहाँ पर देखिए तो हमारे टारगेट आ रहे थे यहाँ पर 190 के आसपास के, तो मुझे लगता है कि 90% के आसपास की अपॉर्चुनिटी है ना 100 रुपए के बाद यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी। बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है, चीज़ों को यहाँ पर सीखने पे गौर फरमाइएगा, सीखने पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, सीखने पे ध्यान दोगे टाइम लग सकता है इसमें, है ना, बट 90% के रिटर्न अगर आपको कुछ एक साल में भी मिल जाते हैं तो अच्छा ही है, ठीक है। और मार्केट क्या है, मार्केट अभी आ, थोड़ी वॉलेटाइल है, बट धीरे धीरे मार्केट ठीक होगी, और जैसे ही धीरे धीरे मार्केट ठीक होगी तो यही कंपनी जो कि यहाँ पर नंबर वन पे चलती हुई नजर आ रही है, जो अच्छा काम करती हुई नजर आ रही है, वो सबसे पहले बाउंस बैक करते हुए नजर आएंगे। बट इस वीडियो को लाइक करें, शेयर कमेंट करें, शेयर को चैनल को सब्सक्राइब करें, कोर्स कर सकते हैं, नंबर को नोट कर लीजिए। Thank you so much, God bless.